सोनी टीवी का शो एक दूजे के वास्ते का सेकंड सीजन ऑडियंस का काफ़ी ज़्यादा मनोरंजन कर रहा है। आइए जानते हैं कि किस तरीके से ये टीन एज की लव स्टोरी ऑडियंस को भा रही है। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं काजल सिंह और आपका स्वागत करती हूं BIG Headlines में। दोस्तों, सोनी टीवी का मोस्ट पॉपुलर शो एक दूजे के वास्ते का सेकंड सीजन काफ़ी ज़्यादा सुपर हिट होता हुआ नजर आ रहा है। जिस तरीके से सुमन की और टीनेजर लव स्टोरी इस शो में दिखाई जा रही है, ऐसे में ऑडियंस को ये शो काफ़ी ज़्यादा पसंद आ रहा है। शो में हाल ही में श्रवण और सुमन के लव कन्फेशन को दिखाया गया था, जहां पे सुमन जो है रिग्रेट कर देती है। सुमन कहती है कि मुझे प्यार नहीं है, लेकिन फिर बाद में सुमन भी जानती है कि उसके दिल में क्या फीलिंग्स है। लेकिन फिर बाद में सुमन भी जानती है कि श्रवण को लेके उसके दिलों में क्या फीलिंग्स है, जिसके बाद अब श्रवण जो है भोपाल छोड़ने का डिसीजन लेता है। लेकिन फिर बाद में कहीं ना कहीं सुमन को भी ये एहसास हो जाता है कि मुझे भी श्रवण को ये बता देना चाहिए कि मेरे दिल में भी उसके लिए जगह है। लेकिन अब ट्विस्ट कुछ ऐसा आएगा कि सुमन अपने दिल की बात बताने जाएगी श्रवण से, लेकिन क्या श्रवण तक सुमन के दिल की बात पहुंचेगी? जी हाँ बिल्कुल, सुमन अपने दिल की बात जो है श्रवण तक पहुंचा देगी और इन दोनों की एक नई प्रेम कथा शुरू हो जाएगी। इसी को लेकर Kanika Kapur ने स्टेटमेंट दिया है। आइए जानते हैं कि क्या कहना चाहती हैं शो की एक्ट्रेस Kanika Kapur. Kannika ने प्यार की डेफिनेशन देते हुए कही कि अगर आपके दिल में किसी के लिए जगह है तो इंतजार मत करिए कि वो सामने वाला इंसान आपको आकर बोले। अगर आप सच में प्यार करते हैं तो आपको अपने प्यार का इजहार खुद ही करना चाहिए, क्योंकि ये ट्वेंटी ट्वेंटी है, यहाँ पे प्यार बहुत ही आसानी से आपके हाथ से छूट सकते हैं। इसलिए बिना वक्त ज़ाया किए जो है आप अपने प्यार का इजहार कर दें, ये कहना चाहती हैं सीरियल की एक्ट्रेस Kannika. इतना ही नहीं बल्कि Kannika ने यह भी कहा है कि आज के ज़माने में लड़कियां लड़कों के साथ कंधा मिला के चलती हैं, ऐसे में लड़कियां अगर प्यार का इजहार करती हैं तो इसमें कोई भी बुराई नहीं है। आपको अपने प्यार का इजहार पहले ही कर देना चाहिए ताकि ज़्यादा देर ना हो जाए। लड़कियां अगर प्रपोज करती हैं तो इसमें आज के टाइम पे कोई बड़ी बात नहीं है। वेल, Kannika की बातें सुन के आप कितने ज्यादा एग्री करते हैं कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताइएगा, और प्यार को लेके आपकी क्या राय है इसको भी कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से कर दीजिए, ताकि जितनी भी लेटेस्ट अपडेट है चटपटी गॉसिप से मैं यानी कि काजल आप तक सबसे पहले पहुंचाती रहूंगी। और अगर आप ये वीडियो फेसबुक पे देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें। Thank you so much.